आखिर कौन है इशान कटर की रूमर्ड गर्फरेंट चांदनी? पहली बार पब्लिक प्लेस पर स्पॉट हुआ ये कपल इशान कटर इन दिनों चांदनी बेंज के साथ रिलेशनशिप को लेकर काफी चलप्चामे है इसके साथ इसाथ दोनों कपल को पहली बार पब्लिकली एक्स्क्लूजिवली देखा गया है आक्टर इशान कटर ने अपने परस्नल लाइफ से जुड़े अफवाहों से कई बार सबका ध्यान अपनी और खींचा है कुछ समय पहले वो अक्टरस अनन्या पांदे के साथ देटिंग को लेकर लाइम लाइट में थे लेकिन साथ 2022 में दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिये थे वही अब फिल्मी दुनिया में अनन्या पांदे और अदित्या रोय कपूर की अफेर्स की चर्चा हो रही है और दोनों कपल सोशल मीडिया पर अपने रिलेशन्शिप को लेकर काफी पॉपिलर हो रही है जहां दोनों कहीं न कहीं हैंग आउट्स और विस्पोर्टिंग में नजर आते हैं इसी बीच आक्टर शाहित कपूर के भाई इशान कटर को एक बार फिर से प्यार मिलने की खबर आ रही है साथ ही आक्टर अपने नए रिलेशन्शिप और गर्ल्फरेंड को लेकर सुर्खियों में है और उनकी लव स्टोरी भी अनन्या अदित्या के रिश्टे के तरह है इंस्टरग्राम पर पेपराथी अकाउंट से इशान कटर और उनकी रूमर्ड गर्ल्फरेंड की एक वीडियो पोस्ट की गई है जिसमें उन्हें अपनी गर्ल्फरेंड के साथ पहली बार पब्लिक ली नज़र आए हैं जिससे उन्हें दोबारा प्यार हुआ है आपको पतादें कि एक्टर की रूमर्ड गर्ल्फरेंड कोई और नहीं एक मलेशिया मॉडल चांदनी बेंज है जो लॉकडाउन के समय हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में अपना करियर बनाने के लिए इंडिया आई थी और रिपोस के अनुसार इशान ने चांदनी को इसी साल के शुरुआत से डेट करना शुरू किया था उसके साथी साथ अपने दोस्तों से भी मिलवाया था वेल इशान कटर और चांदनी बेंज के अफेस की अफवास सोचल मीडिया पर हो रही थी इसी बीच शेर की ये वीडियो में दोनों कपल को पहली बार साथ में एक बिल्डिंग से बाहर निकलते हुए देखा गया है फिर इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेर की वीडियो में देख सकते हैं कि इशान कटर ने सीडियों से उतरते हुए अपनी गर्फरिंड का हाथ पकड़ कर गाड़ी तक ले गए और गेट खोल कर उन्हें बिठाया उसके बाद उन्होंने पेपराजी कैमरे में स्माइल देते हुए पोस्ट दिया और बताया जा रहा है कि दोनों कपल इशान के दोस्ट की सगाई में शामिल हुए थे इस इवन में शानकतर आस्मानी शिर्थ, ब्लाक पैंट और शूस में नज़र आ रहे हैं वहीं चानली ब्लाक प्रिंटेड ड्रेस और हील्स केरी की हुई है फिलाल आपको इन दोनों के जोड़ी कैसे लगती है हमें नीचे कॉमे सेक्षन में जरूर बताएं और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें